देखो, बहुत मेरा फर्स्ट डे से माइंड क्लियर था कि मेरे को लॉन्ग टर्म में job नहीं करनी है। I am there for the exposure and experience. तो मेरे को मिनिमम टाइम में मैक्सिमम एक्सपीरियंस गेन करना था। तो दैट उस उस चीज के लिए consulting is the best space. ठीक है, तो मैंने ऑडिट से अपना करियर शुरू किया। और जो लोग कहते हैं कि आप ऑडिट से एक बार करियर शुरू करके फिर स्विच नहीं कर सकते, उनके लिए रियल लाइफ एग्जांपल मैं हूँ कि मैंने आर्टिकलशिप ऑडिट में करी और पोस्ट क्वालिफिकेशन मैंने टैक्सेशन में शिफ्ट किया, वो भी इनडायरेक्ट टैक्स में, क्योंकि वो उस टाइम पे टू थाउजेंड सिक्सटीन सेवनटीन में अपकमिंग था। टू थाउजेंड सेवनटीन में जी एस टी लॉन्च हुआ था। तो उस टाइम पे मेरे को वो एक्सपोजर गेन करना था, तो इजीली मेरे को अपॉर्चुनिटीज मिल गई। कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती कि स्विच करने में दिक्कत आती है। If you are proactive तो आपको इजीली वो अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी। मैंने जितना मैं टाइम सोच के गया था उतना ही टाइम मैंने स्पेंड किया। मैं सोच के गया था मेरे को जी एस टी में three sixty five days spend करने हैं, three sixty five three sixty fifth day was my last day in Deloitte. तो मैं बड़ी प्लानिंग से गया था और मैंने जैसे ही वो एक्सपीरियंस और एक्सपोजर ले लिया, now was the time to basically implement that experience for my own practice. तो वो वाली लर्निंग थी। अब अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ तो यस, चैलेंजेस प्रैक्टिस में अलग तरीके के आएंगे। आपको काफ़ी सारे काम ऐसे भी करने पड़ेंगे जो आपने वहाँ पे नहीं किए, लेकिन उसके लिए आप स्टडी करके अपने पीयर से पूछ के बहुत सारी चीज़ें एग्जीक्यूट कर पाते हो। job में अलग एनवायरनमेंट रहता है, प्रैक्टिस में अलग एनवायरनमेंट रहता है, दोनों का बहुत अलग अलग एक्सपीरियंस है। लेकिन अपने करियर में कम से कम चार पांच साल एक बार job जरूर कर लेना। This is my recommendation for everyone, ताकि आपको दुनिया देखने को मिल जाए कि भाई काम होता कैसे है। और फिर आपके पास चाहे प्रैक्टिस में मुकेश अंबानी जी भी आएंगे ना कि भाई मेरा ऑडिट कर दो, तो आपके पास वो कॉन्फिडेंस होगा कि हाँ मैंने बेस्ट हैंड एक्सपीरियंस किया हुआ है, मेरे को अपनी फील्ड का मैं एक्सपर्ट हूँ, जिसको हम इंडस्ट्री एक्सपर्ट बोलते हैं। हम एक एक्सपर्ट हैं being a chartered accountant in our field, और मेरे पास टॉप से टॉप क्लाइंट आ जाए, मुझ में वो कॉन्फिडेंस है कि मैं काम एग्जीक्यूट कर सकता हूँ। तो चार पांच साल आप job करिए, उसके बाद फिर डिसाइड करिए कि आपको कहीं इंडस्ट्री में जाना है या फिर आपको अपनी प्रैक्टिस में जाना है। और job भी पहले चार पांच साल किसी कंसल्टिंग में कर लो, ताकि हर टाइप के क्लाइंट को आप देख लो वहाँ पे। So this is my recommendation.